हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? चलिए आज हम gehun ke aate से papad बनाएँगे। तो ये देखिए, एक कटोरी मैंने आटा ले लिया है। अब इसी कटोरी से नाप कर हम ले लेंगे मैदा। ये देखिए, और इसी कटोरी से नाप कर हम चावल का आटा लेंगे। तो ये देखिए, इसी कटोरी से नाप कर हमने लिया है। तो ये तीन कटोरी मेरा आटा हो चुका है। तो अब इसमें हम पानी डालकर इसका हम बैटर तैयार करेंगे पहले। ये देखिए, ये बहुत जल्दी बन जाता है फ्रेंड्स और बहुत सिंपल तरीके से बनता है। इसको ज़रूर बनाइएगा। और फ्रेंड्स, आपसे बहुत ही रिक्वेस्ट है, वीडियो पूरा देखिएगा और लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो ये देखिए, हमने इसको अच्छे से पानी में घोल लिया है। अब इसमें और पानी डालकर इसको हम बैटर को पतला कर लेंगे। तो ये देखिए, तो ये देखिए अच्छे से हमने इसको पतला कर लिया है। अब यहाँ पे हमने ये देखिए पानी रख दिया था भगोने में उबलने के लिए। यहाँ पे डाल देंगे हम जीरा और यहाँ पे हम डाल देंगे नमक और डाल देंगे इसमें कटी धनिया पत्ती। अब यहाँ पे जो भी मसाला आपको पसंद हो यहाँ पे डाल सकते हैं। तो ये देखिए हमारा पानी अच्छे से ये उबल रहा है। अब इसी उबलते हुए पानी में हमने ये जो आटा घोला था इसको हम डाल देंगे। इस तरह से क्या है फ्रेंड्स कि लम्स नहीं पड़ते हैं, अब बहुत जल्दी हो जाता है। अब इस तरह पानी उबलते हुए पानी में हम आटा डालेंगे तो ये गुलटियाँ जैसे पड़ जाती हैं। तो ये बहुत आसान तरीका है, इस तरीके से बनाइएगा। तो ये देखिए इसी तरह से हम कलछी से चलाते जाएँगे, नहीं तो क्या है कि तले में लग जाएगा। तो अब इसको हम चलाते जाएँगे, नहीं तो नीचे नीचे लगने लगेगा। अब इसको हम अच्छे से पकाएँगे। ये देखिए गाढ़ा होने लग गया है। तो इसी तरह से चलाते हुए इसको हम पका लेंगे। फ्रेंड्स, आपसे बहुत रिक्वेस्ट है, लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो ये देखिए इसी तरह से इसको हम मिलाते हुए पका लेंगे। देखिए अब उबलने लग गया है, ये अच्छे से पक रहा है। और कमेंट में ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स कौन सी पापड़ की रेसिपी चाहिए। आप कमेंट करेंगे तो मैं उसकी रेसिपी आपको दूंगी। तो ये देखिए इसी तरह से मिलाते हुए इसको पका लेंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, ये अच्छे से हमारा बेटर पक चुका है। ये देखिए, अब गैस को हम कर देंगे बंद। अब चलेंगे हम छत के ऊपर इसको फैलाने के लिए। तो देखिए फ्रेंड्स, हम यहाँ छत पर आ चुके हैं। अब इसको हम कलछी की मदद से इसको इसी तरह से फैलाते जाएंगे। अब फ्रेंड्स, हम ये पन्नी के ऊपर डाल रहे हैं, इसको पन्नी के ऊपर ही डालना है, कपड़े उपड़े पे नहीं डालना है, नहीं तो क्या है कि ये निकलने नहीं आता है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने कुछ वाइट बनाए हैं और कुछ कलर में बनाएंगे। तो हमने देखिए रेड फ्रूट कलर लिया है, तो इसको हम थोड़ा सा डाल देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये रेड नहीं बनेगा, ये ऑरेंज बनेगा। ज़्यादा डालेंगे तब रेड बनेगा। तो ये हमें ऐसे ही चाहिए ऑरेंज कलर। तो देखिए, अब इसको भी हम इसी कलछी की मदद से डालते जाएंगे। ये देखिए, अब ये ठंडा हो चुका है बेटर फ्रेंड्स, तो इसको फैलाने की ज़रूरत नहीं है, बस इधर डालना है बस। तो ये देखिए इसी तरह से। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने सारा बेटर को हमने पन्नी पे फैला दिया है और इसको एक दो दिन की धूप दिखानी है तो अच्छे से सूख जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने सारे पापड़ को अच्छे से सुखा लिया है। ये दो दिन से तीन दिन की धूप लगाई है हमने। तो चलिए अब इसको हम तलेंगे। और बहुत अच्छे से बना हुआ है, देखिए हमारी उंगलियां नज़र आ रही हैं। ये देखिए पतले बने हुए हैं। तो इधर हमने कढ़ाई में तेल डाल दिया है, अब इसको हम तलेंगे। तो ये देखिए कितने अच्छे से फूल रहे हैं। ये हमारे gehun ke aate से papad बने हुए हैं। तो ये देखिए इसी तरह से बनाइएगा फ्रेंड्स। तो जितना तलना हो, जितना खाना हो, सॉरी, जितना खाना हो उतना ही तलें। तो ये देखिए इसी तरह से हम papad को तल लेंगे। अब इसको हम निकाल लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने सारे papad को तल लिया है, जितना खाना था उतना तल लिया है फ्रेंड्स। तो वीडियो कैसी लगी फ्रेंड्स, अगर अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। मेरे बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि हमारी आने वाली नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। मिलेंगे नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thank you.